हेलो दोस्तों, यदि आप कोई जॉब करते हैं और आपकी सैलरी से गुजारा करना मुश्किल हो रहा है और चाहते हैं कि साइड से थोड़ी और इनकम हो जाए जिससे घर चलाने में आसानी हो, या आप एक स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि पढ़ाई के साथ साथ अपने खाली समय में कुछ ऐसा करूँ कि थोड़ी बहुत इनकम हो जाए और घर वालों के ऊपर से थोड़ा सा बोझ कम हो जाए तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। इस वीडियो में हम आपको ऐसे छह ऑनलाइन और ऑफलाइन साइड इनकम के बारे में बताएँगे जिसे आप बिना कोई इन्वेस्टमेंट के शुरू करके जॉब या पढ़ाई के साथ साथ एक अच्छी इनकम कर सकते हैं। इनमें से जो भी आपके स्वभाव के अनुसार फिट बैठता है उसे आप शुरू कर सकते हैं। तो चलिए अभी देखना शुरू कीजिए। नंबर वन, इंश्योरेंस एजेंट। आप इंश्योरेंस एजेंट बनकर एक अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। इसके लिए कोई समय की पाबंदी नहीं होती है, यानी आप अपनी मर्जी से समय का चुनाव कर सकते हैं। कई बीमा कंपनियाँ सैलरी देती हैं, लेकिन ज़्यादातर कंपनियाँ कमीशन देती हैं और कभी-कभी ये कमीशन बहुत ज़्यादा भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप कितनी पॉलिसी बेच पाते हो। इसके लिए योग्यता ग्रामीण क्षेत्रों में दसवीं पास और शहरी क्षेत्रों में बारहवीं पास होती है। आप जिस कंपनी के एजेंट बनना चाहते हैं उसके ऑफिस में जाकर वहां डेवलपमेंट ऑफिसर से मिल लीजिए, वो आपको सारी बातें बता देगा। बीमा एजेंट के रूप में काम करने के लिए आपको एक ऑनलाइन परीक्षा पास करनी होती है, जो कि डेवलपमेंट ऑफिसर आपको अच्छे तरीके से समझा देगा। नंबर दो, ऑनलाइन सेलिंग। टेक्नोलॉजी के बढ़ने के साथ ऑनलाइन सेलिंग और परचेजिंग का कारोबार भी बढ़ा है। बहुत सारे लोग घर बैठे ऑनलाइन सामान खरीदते हैं, तो इन सामानों को कोई बेचता भी होगा। बस आपको यही काम करना है, बेचने वाला। मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजन आदि के वेबसाइट पर जाकर खुद को एक सेलर के रूप में रजिस्टर करना है। बस इसके लिए आपके पास जीएसटी नंबर होना चाहिए, जो कि कोई भी सीए दो से तीन हजार के खर्चे पे आपको निकाल कर दे देगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप सर्च कीजिए आपके लोकल मार्केट की चीज़ें ऑनलाइन बेच सकते हैं और वहां से एक अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। नंबर तीन, एफिलिएट मार्केटिंग। आज के डेट में घर बैठे पैसे कमाने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है एफिलिएट मार्केटिंग, जिसके बारे में अभी भी बहुत कम लोग जानते हैं। ऑनलाइन सामान बेचने वाली बहुत सारी कंपनियां एफिलिएट प्रोग्राम चलाती हैं, जैसे अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, क्लिक बैंक आदि। इन एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करके कोई भी व्यक्ति उस वेबसाइट के किसी भी सामान को बेच सकता है, जिसके बाद उसको कमीशन मिलता है। यह कमीशन अलग-अलग प्रोडक्ट का अलग-अलग होता है। इसी प्रोसेस को एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। सिंपल भाषा में कहे तो आप किसी दूसरे के सामान को किसी तीसरे को बिकवा कर वहां से कमीशन प्राप्त कर सकते हैं। नंबर चार, फूड डिलीवरी बॉय।
आपने देखा होगा कि आज के डेट में इंटरनेट के माध्यम से हर कोई घर बैठे खाना मंगाता है। वो अपने मनपसंद रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर करता है और कुछ ही मिनटों के अंदर खाना उसके यहाँ पहुँच जाता है। तो ये खाना पहुँचाता कौन है? जी हाँ, ये फूड डिलीवरी बॉय होते हैं जो कि खाना पहुंचाते हैं और इस खाना पहुंचाने के लिए उनको अच्छा खासा इनकम मिलता है। और ये काम आप पार्ट टाइम हिसाब से भी कर सकते हैं। जब आपके पास समय हो उस हिसाब से आप इस काम को कर सकते हैं। इसके लिए आप स्विगी, जोमेटो आदि कंपनियों के ऑफिस में जाकर बात कर सकते हैं। नंबर पाँच, यूट्यूब पर अपने ज्ञान को बताना। दोस्तों, आपने आजकल सुना ही होगा कि यूट्यूब पर बहुत सारे लोग लाखों रुपए महीने के कमा रहे हैं। आप भी ऐसा कर सकते हैं, जो कि एकदम पार्ट टाइम काम होगा और दिन के दो से तीन घंटे देकर धीरे धीरे मेहनत करके आप इस पे अच्छे खासे पैसे छाप सकते हो। हाँ, ये शुरुआत में थोड़ा सा मुश्किल जरूर है, आपको इस पे कंसिस्टेंटली काम करना होगा। ऐसा नहीं है कि चैनल बनाया और पैसे आने शुरू हो गए। इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, दिमाग लगाना होगा और ये देखना होगा कि किस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है। जिस चीज़ में इंटरेस्ट है और नॉलेज है उसी चीज़ के बारे में आप यूट्यूब पर लोगों को बताओ, अपने ज्ञान को लोगों तक पहुंचाओ और वहां से आपको जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो वहां से आपको इनकम शुरू हो जाएगी। नंबर छः, ई कॉमर्स डिलीवरी बॉय। आज के डेट में लोग ऑनलाइन सामान खरीदते हैं तो उनका सामान डिलीवरी करने के लिए डिलीवरी बॉय होते हैं, जो कि अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो आदि कंपनियों के डिलीवरी बॉय की तरफ काम करते हैं। ई कॉमर्स कंपनियों पर सामान की डिलीवरी के लिए जो आदमी काम करता है उसे डिलीवरी बॉय कहते हैं और ये डिलीवरी बॉय महीने के आराम से पंद्रह से बीस हज़ार रुपये कमा लेते हैं, वो भी दिन के तीन से चार घंटे काम करके। तो आप भी यदि ये काम कर सकते हो तो कोई भी ई कॉमर्स कंपनी के ऑफिस में जाओ जिसमें आप काम करना चाहते हो, चाहे अमेजन हो, फ्लिपकार्ट हो, मीशो हो, स्नैपडील हो, और वहाँ जाके बात करो, वो लोग प्रोसेस आपको बता देंगे। उसके बाद आपको जिस भी एरिया का आप कहेंगे या सेलेक्ट करेंगे वहाँ का सामान वो लोग आपको दे देंगे। आपको वो सामान कस्टमर तक पहुँचाना है, जिसमें कि आप पार्ट टाइम हिसाब से भी कर सकते हो।